नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे ट्रिडंट सेर्ण के बारे में यह सेर ने अच्छी तेजी के बाद 52 रुपीज का हाई लगाया था इसके बाद 40 रुपीज का लो लगाया जो एक अच्छा खासा कोरेक्शन ले लिया है यह सेर ने तो अब आगे देखेंगे है कि यही सेर का एक सपोट है और सपोट के बाद यह स्टॉक उपर कितना जा सकता है तो देखते हैं आगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका डेली स्टॉक एनालिसिस चैनल में इस चैनल में हम डेली इंट्राडे स्टॉक का एनालिसिस करते है जिससे आपको इंटर्डे ट्रेड करने में हैल्प रहें तो दोस्तो ये स्टॉक ने अच्छी खासी घीरावट के बाद 40 रुपिस का लो लगा थे इसके बाद तीन दिन से green में close हो रहा है तो दोस्तों आज ये stock में अच्छी खाजी तेजी के बाद थोड़ा उपर से selling pressure आया है तो देख लेते हैं कल के session में ये stock कैसे मोग करता है हम देखेंगे support and resistance ला support रहेगा वो है 43 रुपीज का इसके बाद आपका next support रहेगा वो है 41 रुपीज का इसके बाद आपका third support रहेगा वो है 40 रुपीज का ये हो गई दोस्तों support की बाद अब देख लेते हैं resistance तो दोस्तों कल ये stock gap up opening होता है तो आपका पहला target रहेगा 47.75 रुपीज इसके बाद next resistance रहेगा वो है 49.15 रुपीज और अगर ये कल क्रोस कर देता है तो देखेंगे आपका 3rd resistance वो है 52 रुपीज का तो दोस्तों ये हो गई support और resistance की बाद अब देख लेते हैं RSI तो दोस्तों ट्रीडन सेर का अभी RSI चार रहे 54 रुपीज जो एक बाइंग जून में है तो दोस्तों बने रहे है इस stock में तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो लाइक एन सब्सक्राइब करिए मिलते हैं अगली नए वीडियो में जय हिन जय भारत झाल